जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel general studies tricks में। साथियों, आज हम लोग 18 November 2023 के Daily Current Affairs का एनालिसिस करेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना ज़ाया करते हुए हम लोग जंप करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, किरण रिजिजू साहब हमारे जो मिनिस्टर साहब हैं वो मालदीव्स में प्रेसिडेंट इलेक्ट मोहम्मद मुइज़ू की सेरेमनी, स्वेरिंग इन सेरेमनी को जाएंगे और रिप्रेजेंट करेंगे इंडिया को। ठीक है, तो इनकी स्वेरिंग इन सेरेमनी अटेंड करेंगे किसकी, मोहम्मद मुइज़ू की, जो कि प्रेसिडेंट होने वाले हैं कहाँ के, मालदीव्स के। तो आपको ये बताना है मोहम्मद मुइज़ू से पहले प्रेसिडेंट कौन थे मालदीव्स के। ठीक है, Kiren Rijiju has arrived in Maldives to represent India at swearing in ceremony of Maldives president elect Mohamed Muizzu, who was the president before Mohamed Muizzu. ठीक है, तो इन साहब के पहले, मोहम्मद मुइज़ू साहब के पहले कौन प्रेसिडेंट थे आपको ये बताना है। ठीक है, तो साथियों पहला ऑप्शन है आपके लिए अब्दुल्ला यमीन साहब, सेकेंड ऑप्शन है इब्राहिम मोहम्मद सोली साहब, थर्ड ऑप्शन है साथियों मैमून अब्दुल गयूम साहब और लास्ट ऑप्शन है मोहम्मद वाहिद हसन साहब। ठीक है, ये चार ऑप्शन है आपके सामने और आपको ये बताना है कि जो मोहम्मद मुइज़ू हैं मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं, मतलब राष्ट्रपति, मनोनीत राष्ट्रपति हैं जो कि स्वेरिंग इन के बाद प्रेसिडेंट हो जाएंगे, उनसे पहले मालदीव्स के प्रेसिडेंट कौन थे। ठीक है, तो आपने ये ऑप्शंस देख लिए हैं और साथियों इसका सही आंसर है इब्राहिम मोहम्मद सोली। ठीक है, जो सेकंड ऑप्शन है इब्राहिम मोहम्मद सोली, ये काफ़ी प्रो इंडिया थे और इनको काफ़ी प्रो चाइना माना जा रहा है। ठीक है, हालांकि इन्होंने कहा ये बैलेंस करके चलेंगे, पर असल में डोमेस्टिक पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अलग अलग चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो डोमेस्टिक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में क्या है, मोहम्मद ये मालदीव्स को, मालदीव्स एक रिसोर्स क्रंच कंट्री है, आइलैंड है। ठीक है, इनको कैपिटल इन्वेस्टमेंट चाहिए तो वो चाइना से हासिल होगा, तो ये क्या करेंगे, चाइना की ज़्यादा आओ भगत करेंगे। ठीक है, चाइना की आओ आओ भगत ज़्यादा करेंगे, तो इसलिए इनको प्रो चाइना प्रेसिडेंट माना जा रहा है। इससे पहले जो थे वो प्रो इंडिया थे, जिन्होंने कई ऐसे रिफॉर्म्स किए थे जिससे कि ये था कि इंडिया और मालदीव्स के संबंध बहुत अच्छे हो गए थे। ठीक है, पर अब ये हैं तो देखते हैं कैसा होगा। ठीक है, तो अब देखते हैं कि इनकी प्रेसिडेंसी में क्या होता है। ठीक है, और इससे पहले जो प्रेसिडेंट साहब थे वो कौन थे, इब्राहिम मोहम्मद सोली साहब। ठीक है, तो और यहाँ पे अभी कौन बने हैं, मोहम्मद मुइज़ू साहब। ठीक है, तो याद रखने के लिए कैसे याद रखेंगे, एम से एम से मालदीव्स, एम से मोहम्मद और एम से ही मुइज़ू। ठीक है, तो तीनों एम से ही अगर आपको मिल जाए कोई चीज़ तो वही प्रेसिडेंट होगी। अगर आपसे पूछा जाएगा मालदीव्स के प्रेसिडेंट कौन है, तो आपको सबसे पहले ऑप्शन में देखना है एम एम से कौन है, जिसका नेम भी इनिशियल भी एम से हो और जिसका सरनेम भी एम से हो, तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा मोहम्मद मुइज़ू, तो आप उसको टिक मार के आगे बढ़ जाएंगे क्योंकि यही सही आंसर होगा। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा प्रेसिडेंट इलेक्ट जो है या प्रेसिडेंट जो है मालदीव्स के कौन बने हैं, मोहम्मद मुइज़ू साहब जो है प्रेसिडेंट बने हैं, और इससे पहले कौन थे, तो इब्राहिम मोहम्मद सोली साहब। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग ने दोनों अभी का भी देख लिया और जो इनसे पहले से उनका भी देख लिया। और आपको पता होगा मालदीव्स की कैपिटल क्या है, माले है। ठीक है, मालदीव्स की कैपिटल है माले। ठीक है, माले इनकी कैपिटल है। ठीक है साथियों, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए कि इनमें से किसने इंट्रोड्यूस किया है AI chatbot for teenagers. तो टीनेजर्स के लिए AI artificial intelligence chatbot किसने ईजाद किया है या किसने इंट्रोड्यूस किया है, आपको ये बताना है, ठीक है। Which of the following introduces AI chatbot for teenagers. आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है यूट्यूब, सेकेंड ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट, थर्ड ऑप्शन है गूगल और फोर्थ ऑप्शन है एप्पल। तो बहुत ही आसान सा है कि गूगल ने जो है बार्ड जो उनका एआई चैटबॉट है उसको इंट्रोड्यूस किया है टीनेजर्स के लिए, ठीक है। तो Google introduces AI chatbot Bard for teenagers, ठीक है। एआई चैटबॉट बार्ड, अभी जो हम लोग देख रहे हैं ओ चैट जीपीटी वो किसका है, वो माइक्रोसॉफ्ट का है। और जो बार्ड है, है ना, जो बार्ड है वो भी एआई चैटबॉट है। ये चैट जीपीटी जो एआई चैटबॉट है ये माइक्रोसॉफ्ट का है, ठीक है। और जो एआई चैटबॉट बार्ड है वो साथियों किसका है, वो गूगल का है, ठीक है, वो गूगल का है। और चैट जीपीटी जो है वो ओपन एआई या माइक्रोसॉफ्ट का है, ठीक है साथियों। और गूगल ने इंट्रोड्यूस किया है AI chatbot Bard for teenagers, ठीक है। तो टीनेजर्स के लिए किसने इंट्रोड्यूस किया है, तो एआई चैटबॉट बार्ड जो है वो गूगल का है, ठीक है। आराम से आप पता लगा लेंगे, एक दो बार पढ़ेंगे ऐसे ही दिमाग में बैठ जाएगा, कोई इसके लिए ट्रिक विक की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जहाँ पे कंफ्यूजन की स्कोप ज़्यादा होता है इसलिए वहाँ पे ट्रिक, ट्रिक को यूज़ किया जाता है। अदरवाइज अगर आप एक दो, एक दो बार पढ़ने से याद कर ले रहे हैं तो क्यों ट्रिक का सहारा लेना, ठीक है, अपने मेमोरी पावर का सहारा लीजिए, ठीक है। आशा करते हैं आपको यहाँ चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, who of the following will return as host for 96th Academy Awards in 2024, ठीक है। तो ये एकेडमी अवार्ड्स कौन से होते हैं, ये ऑस्कर अवार्ड्स हैं। तो आपको बताना है 2024 में टेंथ ऑफ जनवरी को जब ऑस्कर्स दिए जाएंगे तो उनका होस्ट कौन होगा, आपको ये बताना है, ठीक है। ऑस्कर कौन होस्ट करेगा 2020 में, 2024 में, आपका यही क्वेश्चन है, ठीक है। एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ लेते हैं इंग्लिश में। Who of the following will return as host for 96th Academy Awards in 2024। और आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है प्रियंका चोपड़ा, सेकंड ऑप्शन है जिमी किमेल, थर्ड ऑप्शन है क्रिस रॉक और फोर्थ ऑप्शन है साथियों नील पैट्रिक, ठीक है। तो आपको बताना है इन चारों में से कौन सा वो है जो ninety six, ninety six academy awards को होस्ट करेगा, ठीक है। तो साथियों यहाँ पे सही आंसर है जिमी किमेल, ठीक है। जिमी किमेल जो है ये, ये साहब हैं जिमी किमेल, ये होस्ट करेंगे fourth, fourth time Oscar awards, ठीक है। ये fourth time Oscar awards host करेंगे, ठीक है, फोर्थ ओवरऑल, ठीक है। सेकंड कंजिक्यूटिव है, पिछले साल भी इन्होंने ही होस्ट किया था और फोर्थ ओवरऑल है, ठीक है। तो अच्छा है कि पिछला साल इन्होंने ही किया था, हम लोग को याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा किसने किया है ऑस्कर, कौन होस्ट करेगा ऑस्कर, तो ऑस्कर होस्ट करेगा, ऑस्कर होस्ट करेंगे सॉरी जिमी किमेल साहब, ठीक है। कौन होस्ट करेंगे? जिमी किमेल साहब। और ये 96 एकेडमी अवार्ड्स होंगे, ठीक है। कौन से अवार्ड्स होंगे? 96 एकेडमी अवार्ड्स। फिर जब इनके नॉमिनेशंस होंगे या जो विनर्स होंगे उनके बारे में तो हम लोग पढ़ेंगे ही ट्रिक के माध्यम से, क्योंकि वहाँ पे कंफ्यूजन का स्कोप ज़्यादा होता है, ठीक है। अभी के लिए आपको इतना जानना है कि ऑस्कर कौन होस्ट करेगा साथियों, तो जिमी किमेल जो है वो होस्ट करेंगे ऑस्कर, ठीक है। ऑस्कर कौन होस्ट करेगा साथियों, एकेडमी अवार्ड जिनको बोलते हैं नाइन्टी सिक्स एकेडमी अवार्ड्स, तो वो जिमी किमेल साहब होस्ट करेंगे, ठीक है साथियों। आशा करते हैं यहाँ पे चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, किस इंडियन अमेरिकन को प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने इंक्लूड किया है या अपॉइंट किया है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में? ठीक है, फिर से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Who of the following has been appointed to the Administrative Conference of US by President Joe Biden? ठीक है, तो जो बाइडेन ने किसको अपॉइंट किया है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में? सिंपल सा क्वेश्चन है, डायरेक्ट सा क्वेश्चन है, अपॉइंटमेंट रिलेटेड, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडो अमेरिकन की बात हो रही है। तो साथियों आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है एस दोराई स्वामी, सेकेंड ऑप्शन है निर्विकार सिंह, थर्ड ऑप्शन है भव्या लाल और फोर्थ ऑप्शन है साथियों शकुंतला भाया। ठीक है, इन चारों में से किसको अपॉइंट किया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में? आ, किसने अपॉइंट किया है? प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने। तो आपको बताना है किसको अपॉइंट किया गया है। ठीक है साथियों, तो इसका सही आंसर है शकुंतला भाया। ठीक है, शकुंतला भाया जी को क्या किया गया है? अपॉइंट किया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में। यह है शकुंतला भाया जी। ठीक है, यह है शकुंतला भाया जी और इनको अपॉइंट किया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में। ठीक है, किसने अपॉइंट किया है? ऑब्वियसली प्रेसिडेंट साहब ने किया है। कौन है प्रेसिडेंट साहब? तो जो बाइडेन साहब हैं वहाँ के प्रेसिडेंट। ठीक है, तो याद रखिए, आप कैसे याद रखेंगे, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए हम इसके लिए ट्रिक बनाए हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस कैसे याद रखेंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव में उसको अपॉइंट करना पड़ेगा जिसके ऊपर कोई शक ना हो। ठीक है, शक किसके ऊपर नहीं होगा? जिसके नाम में ही शक नहीं होगा, शकुंतला। ठीक है, इनके नाम में ही शक है। ठीक है, इनके पे शक नहीं होगा क्योंकि इनके नाम में ही शक है। ठीक है, ठीक है, शकुंतला भाया। ठीक है, शकुंतला भाया। ठीक है, कैसे याद रखेंगे साथियों? एडमिनिस्ट्रेशन उसके हाथों में देना है जिसपे शक ना हो। शक किस पे ना होगा? शकुंतला। ठीक है, इनके नाम में ही शक नहीं है तो इनके नाम में ही शक है तो इनके ऊपर शक होना नहीं चाहिए और इनका नाम है शकुंतला भाया जी। ठीक है, शकुंतला भाया को एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस में अपॉइंट किया गया है यूएस बाइडेन द्वारा। ठीक है, अगर आपसे पूछते हैं शकुंतला भाया किस आ, किस पद पर अपॉइंटेड हुई है या किस कॉन्फ्रेंस या किस लॉबी में अपॉइंट हुई है तो आप आराम से बता देंगे। शक नहीं होगा तो कहाँ पे अपॉइंटमेंट होगा? तो एडमिनिस्ट्रेशन में अपॉइंटमेंट होगा। एडमिनिस्ट्रेशन मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस। ठीक है साथियों, अगर इधर से पूछते हैं तो आप ऐसे ही बता लेंगे, इधर से पूछते हैं तो वैसे भी बता लेंगे, कहीं से पूछेंगे आप बता लेंगे। ठीक है, क्योंकि आपने ये वीडियो देख रखा है, आपने ये चीज़ें समझ रखी हैं। ठीक है साथियों, तो फिर से एक बार देख लेते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में किसको इंक्लूड करेंगे साथियों, तो जिस पे शक ना होगा। तो एडमिनिस्ट्रेशन से क्या ट्रिक है? एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस। शक से क्या है? शकुंतला भाया। ठीक है, शकुंतला भाया, इनको कहाँ अपॉइंट किया गया है? यूएस में अपॉइंट किया गया है बाय प्रेसिडेंट जो बाइडेन द्वारा। ठीक है साथियों, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, where is exercise Mitra Shakti taking place. ठीक है, एक्सरसाइज जो है मित्र शक्ति वो कहाँ पे हो रही है आपको ये बताना है। ठीक है, अगर आपको ये पता है कि मित्र शक्ति किसके किसके बीच होती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो आपको ये बताना है मित्र शक्ति कहाँ पे हो रही है। देखिए, एक एक्सरसाइजेज में दो ही चीज़ें पूछी जाती हैं, एक तो उनकी प्लेस पूछी जाती है और एक तो कंट्रीज पूछी जाती है किनके किनके बीच होती है। ठीक है, किनके किनके बीच होती है और या कहाँ होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको प्लेस पूछा है, ये नहीं पूछा है कि किनके किनके बीच में हुई है। ठीक है साथियों, तो आपको बताना है मित्र शक्ति कहाँ पे होगी। तो आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है विशाखापट्टनम, सेकंड ऑप्शन है पिथौरागढ़, थर्ड ऑप्शन है आगरा और फोर्थ ऑप्शन है पुणे। तो साथियों साथियों मित्र शक्ति जो हो रही है वो पुणे में हो रही है, ठीक है, पुणे में हो रही है। और मित्र शक्ति किसके किसके बीच की एक्सरसाइज है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच की ये एक्सरसाइज है और ये नाइन्थ एडिशन है, ठीक है। Ninth edition of joint military exercise Mitra Shakti kicked off in on Pune, ठीक है, पुणे में हो रही है, ठीक है। मित्र शक्ति किसके किसके बीच की है? श्रीलंका के बीच की है, ठीक है। तो आप आप याद रख सकते हैं कैसे, अगर आपको याद नहीं है तो आप कैसे याद रखेंगे, मित्र आपकी कभी लंका नहीं लगाएगा, मतलब आपका मित्र आपको कभी मुसीबत में नहीं डालेगा, ठीक है। एक छोटी सी ये फनी ट्रिक है, आप बस ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब आपको अपना एग्जाम निकालना है बस, चाहे वो साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से निकालना हो, बस निकालना है, मतलब कोई ऐसे अनएथिकल काम मत कर दीजिएगा एथिकली, पर आप निकाल लेंगे, ठीक है। अब जैसे एक I P S officer I P S officer थे, वो अपने कान में शायद ब्लूटूथ लगा के चले गए, तो बताइए I P S officer हैं फिर भी चाहिए कि आई ए एस हो। अरे आप बिल्कुल इतना सब कुछ पढ़े हैं, I P S आपने ऑलरेडी क्वालिफाई कर रखा है, तो आप पे अपने ऊपर थोड़ा ट्रस्ट होना चाहिए था कि आप आई ए एस भी बन जाएंगे, पर नहीं, चलिए ठीक है। तो आप ये सब बिल्कुल हरकतें मत करिएगा कि देखिए एथिकली जीना बहुत ही कठिन है और बहुत ही सुखद है, आपको ये बात बताएं, ठीक है। आप खुद महसूस करेंगे कभी आप कोई अच्छा काम करेंगे तो आपको कितना सुखद एहसास होता है, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा ज्ञान की बातें नहीं करते हैं। तो आप ये याद रखिएगा कि आपका मित्र जो है आपकी कभी लंका नहीं लगाएगा, तो मित्र शक्ति जो है वो लंका से है, मतलब श्रीलंका से एक्सरसाइज है ये, ठीक है। और ये कहाँ हो रही है साथियों? ये पुणे में हो रही है, ठीक है, पुणे में हो रही है, ठीक है। ये कौन सा एडिशन है? तो ये नाइन्थ एडिशन है, ठीक है, ये नाइन्थ एडिशन है। और ये कहाँ हो रही है मित्र शक्ति? ये एक्सरसाइज मित्र शक्ति कहाँ हो रही है? ये पुणे में हो रही है। और मित्र शक्ति से क्या, किसकी किसकी एक्सरसाइज है? तो मित्र कभी आपकी लंका नहीं लगाएगा, तो ये श्रीलंका के साथ एक्सरसाइज है इंडिया की, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आ गई होगी। अब बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, इनमें से कौन सा फोर्थ वेसल है anti submarine warfare shallow water craft project का, ठीक है। Which vessel is fourth of anti submarine warfare shallow watercraft project, मतलब A S W S W C project का, anti submarine warfare shallow watercraft project का फोर्थ वेसल कौन सा है, ठीक है। फोर्थ वेसल आपको बताना है कौन सा है। अभी हम लोग एक दो तीन के बारे में भी बात करेंगे, पर आपको यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि fourth vessel anti submarine warfare shallow watercraft project का कौन सा है। और आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है कट्टुपल्ली, सेकेंड ऑप्शन है अगासी, थर्ड ऑप्शन है एडमिनीवी और फोर्थ ऑप्शन है साथियों अमीनी। तो इन चारों में कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा वो फोर्थ वेसल है जो कि anti submarine warfare shallow watercraft project के अंतर्गत बनाया गया है? तो साथियों इसका सही आंसर है अमीनी, ठीक है। अमीनी जो है fourth anti submarine water shallow watercraft project का फोर्थ वेसल है, ठीक है। और ये किसने बनाया है? ये बनाया है L and T ship building ने, ठीक है। L and T ship, L and T जो कंपनी है उस शिप बिल्डिंग की, उन्होंने ये इसको बनाया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, इन्हों इसको किसने बनाया? एल एंड टी ने बनाया है, ठीक है।
उन्होंने सक्सेसफुली लॉन्च किया था और इनका क्या नाम है? अमीनी नाम है, ठीक है। अमीनी किसके नाम पे पड़ा है? लक्षद्वीप से 400 किलोमीटर एक आइलैंड है, उसी का नाम अमीनी है, तो उसी के पे, उसी के इंपॉर्टेंस पे ये नाम रखा गया है, याद रखिएगा अमीनी, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे? Anti submarine warfare shallow water project का जो फोर्थ है वो काफ़ी मिनी है, ठीक है। Mini anti sub mini vessel है एंटी सबमरीन का, ठीक है, मिनी वेसल है। यहाँ फिर से लिख लेते हैं, मिनी वेसल है एंटी सबमरीन का, ठीक है, मिनी वेसल है, मिनी से मतलब एमिनी, ठीक है, एमिनी, एमिनी, ठीक है, मिनी वेसल है एंटी सबमरीन का, ठीक है, मिनी वेसल है। और मिनी में भी चार हैं तो वो भी फोर्थ होगा, ठीक है, मिनी में चार लेटर है ना, तो फोर्थ जो वेसल होगा वो मिनी होगा, ठीक है, फोर्थ वेसल जो होगा वो मिनी होगा। तो एक दो तीन चार ऐसे लगा लेंगे, ऐसे हम लोग ट्रिक लगा लेंगे कि ये चौथा आ, मिनी वेसल है किसका, anti submarine warfare shallow water project का, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एक बार फिर से देख लेते हैं। तो जो एंटी सबमरीन चौथा वाटर चौथा वेसल है anti submarine warfare shallow water craft का, वो मिनी है, ठीक है, मिनी है। मिनी क्यों है? क्योंकि उसमें चार लेटर है एम ई एन आई, ठीक है, तो चौथा चार है मतलब चौथा वेसल है वो, मिनी से क्या है, अमीनी, ठीक है, और anti submarine warfare shallow water project का है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। देखिए साथियों, यहाँ पे चार वो दिए हुए हैं पहले से ही। तो पहली थी अर्नाला जो पिछले साल 2022 में लॉन्च की गई थी, फिर थी अंजदीप 13 जून 2023 को लॉन्च की गई थी, फिर एंड्रॉथ थी जो 21 मार्च 2023 को लॉन्च की गई थी, और फिर अभी अमीनी है जो 16 नवंबर 2023 को लॉन्च की गई थी, ठीक है। और सबको किसने डिज़ाइन किया है? गार्डन रीच शिप बिल्डर्स ने, ठीक है, garden reach ship builders enterprise ने, ठीक है, G R S E, G R S E और जी आर एस ई, ठीक है। तो ये चार जो हैं anti submarine shallow watercraft project के अंतर्गत बनाए गए हैं, ठीक है, ठीक है, अर्नाला, अंजदीप, एंड्रॉथ और अमीनी, ठीक है साथियों, इसको याद करने की कोशिश करिएगा, अर्नाला, अंजदीप, एंड्रॉथ और मिनी, ठीक है। ठीक है साथियों, आशा करते हैं यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। और इन लोग का टाइमलाइन भी देख लीजिएगा, हो सकता है आपसे कभी पूछ ले कि इन लोग को टाइमलाइन में लगाइए, इनको मतलब क्रोनोलॉजिकल टर्म्स में लगाइए, सेट करिए, तो आप याद रखिएगा सबसे पहले अर्नाला आई, फिर एंड्रॉथ आई, फिर अंजदीप आए और अभी अमीनी आया है, ठीक है। अमीनी के लिए क्या है कि जो शिप वेसल है वो मिनी है, ठीक है, मिनी है। मिनी का मतलब ये कौन सी वेसल हुई, तो मिनी में एक दो तीन चार लेटर्स हैं, तो ये फोर्थ हुई, ठीक है, फोर्थ वेसल हुई। मिनी से क्या होगा, अमीनी, ठीक है साथियों। हम लोग ने अभी जस्ट पीछे देखा था, आशा करते हैं आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, कहाँ पे international conference on plant health management होगा या होस्ट करेगा, कौन सी सिटी होस्ट करेगी international conference on plant and health management को, ठीक है। प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट को किस सिटी को होस्ट करना है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है फरीदाबाद, सेकेंड ऑप्शन है हैदराबाद, थर्ड ऑप्शन है अहमदाबाद और फोर्थ ऑप्शन है चेन्नई। ठीक है, तो साथियों फरीदाबाद में हम लोग ने कल क्या देखा था कि फार क्या होगी, बहुत बहुत फार होगी जिसमें इंटरनेशनल होगा, तो इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल जो था वो फरीदाबाद में होगा। ठीक है, हम लोग ने ये कल के शायद Daily Current Affairs में किया था, जो इंटरनेशनल होता है वो फार होता है, तो ये फार होगी मतलब फरीदाबाद। ठीक है, फार से क्या याद रखेंगे, फरीदाबाद जो कि हरियाणा में है। और इसकी थीम क्या थी साथियों, science and technology public outreach in Amrit Kaal. ठीक है साथियों, आपको सब याद है ना? जी जी बिल्कुल सही है, सही है। चलिए बढ़ते रहिए। और साथियों यहाँ पे आपको बताना है इस, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। ठीक है, international conference on plant health management कहाँ पे होगा आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं फरीदाबाद, हैदराबाद, अहमदाबाद और चेन्नई। ठीक है साथियों, तो साथियों इसका सही आंसर है हैदराबाद। ठीक है, हैदराबाद में ये international conference on plant health management जो है होस्ट किया जाएगा। ठीक है, बस आपको इतना याद रखना है और 15 से 18 नवंबर तक ये किया जा रहा है। ठीक है, तो कैसे याद रखेंगे साथियों, प्लांट की हेल्थ को क्या चाहिए, प्लांट को क्या चाहिए, पानी चाहिए, हाइड्रेशन चाहिए। ठीक है, हाइड्रेशन चाहिए ना, हाइड्रेटेड प्लांट्स रहने चाहिए। ठीक है, हाइड्रेटेड से याद रखेंगे हैदराबाद। ठीक है, हाइड्रे से याद रखेंगे, हाइड्रेटेड से याद रखेंगे हैदराबाद। ठीक है, वैसे तो आपको याद हो जाना चाहिए, पर इनकेस अगर आप वहाँ भूल जाते हैं तो आपको कोई भी मार्क्स अपना ऐसे नहीं गंवा देना है, पूरा उसके लिए जद्दोजहद करनी है, पूरी उसके लिए जतन से स्ट्रगल करना है, लड़ाई करनी है। ठीक है, अंत में जाके अगर आप नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, पर अंतिम सांस तक लड़का, लड़ना है वहाँ एक एक नंबर के लिए, क्योंकि फाइट एक एक नंबर की होती है, आप सभी ये जान रहे हैं। ठीक है, तो साथियों याद रखिएगा कि international conference on plant health management कहाँ हो रही है, हैदराबाद में हो रही है। कैसे हो रही है साथियों, तो प्लांट हेल्थ कब अच्छी रहती है, जब प्लांट हाइड्रेटेड रहते हैं। और हाइड्रेटेड से क्या याद रखेंगे, हाइड्रेटेड से याद रखेंगे हैदराबाद। ठीक है, प्लांट हेल्थ अच्छी कैसे रहती है साथियों, जब उनको पानी देते हैं। ठीक है, पानी देते हैं, खाद देते हैं, सनशाइन दिखती है, ठीक है, तब उनको वो प्लांट अच्छे होते हैं। तो प्लांट हाइड्रेटेड जब रहते हैं, प्लांट को पानी जब मिलता है, तब प्लांट बहुत अच्छे हो जाते हैं, उनकी हेल्थ बहुत अच्छी हो जाती है। ठीक है, तो हम ये क्यों बता रहे हैं आपको कि हेल्थ, प्लांट की हेल्थ में पानी देने से क्या तात्पर्य है यहाँ पे, तो प्लांट में है, पानी देंगे तो उसको हाइड्रेटेड कहेंगे, हाइड्रेटेड प्लांट्स। तो हाइड्रेटेड जो प्लांट है वो कहाँ मिलेंगे, हैदराबाद में उनका जो है मैनेजमेंट होगा। ठीक है, तो याद रखिएगा प्लांट हेल्थ कैसे अच्छी रहेगी, जब वो हाइड्रेटेड रहेंगे। तो प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट कहाँ पे होस्ट किया जा रहा है, हाइड्रेटेड मतलब हैदराबाद में। ठीक है साथियों, आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से देख लेते हैं, प्लांट हेल्थ, प्लांट हेल्थ कैसे अच्छी रहेगी, जब हाइड्रेटेड रहेंगे। ठीक है, हाइड्रेटेड, ठीक है, हाइड्रेटेड रहेंगे। ठीक है, प्लांट हेल्थ, प्लांट हेल्थ से क्या है, प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट कहाँ हो रहा है, ये क्वेश्चन है। और हाइड्रेटेड से क्या याद रखेंगे, हैदराबाद। ठीक है साथियों, आशा करते हैं आपको ये करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर साथियों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, किस स्काई डाइवर ने, किस इंडियन स्काई डाइवर ने हिस्ट्री बनाई है, क्या करके 21,500 की फीट से छलांग लगा के, ठीक है, near world's highest peak Mount Everest, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट के पास, माउंट एवरेस्ट जो हाईएस्ट पीक है वहाँ उसके पास छलांग लगा के स्काई डाइविंग करके किस इंडियन स्काई डाइवर ने एक रिकॉर्ड कायम किया है, ठीक है। Which of the following sky diver has etched her name in history by jumping off a helicopter from staggering height of 21,500 feet near world's highest peak Mount Everest, ठीक है। तो साथियों आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है अर्चना सरदाना, सेकेंड ऑप्शन है सैनी अग्रवाल, थर्ड ऑप्शन है शीतल महाजन और फोर्थ ऑप्शन है दिल, दिलीप पारुलकर, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है आपके सामने, अर्चना सरदाना, दिलीप पारुलकर, सैनी अग्रवाल और शीतल महाजन। तो आपको बताना है कौन स्काई डाइवर ने अभी ये फीट अचीव की है या किसने रिकॉर्ड कायम किया है 21,500 फीट से स्काई डाइविंग करके। तो साथियों इसका सही आंसर है शीतल महाजन ने, ठीक है। शीतल महाजन जो इंडियन स्काई डाइवर हैं, उन्होंने 21,500 की फीट से जंप लगा के माउंट एवरेस्ट के नज़दीक जंप लगा के ये कारनामा रचा है, ठीक है साथियों। तो इसको कैसे याद रखेंगे, स्काई डाइविंग तभी इतनी ऊपर से होगी जब कोई शीतल मन से करेगा, ठीक है, शीतल मन से करेगा, शीतल मतलब शांत मन से, काम मन से, कॉम्पोज मन से करेगा, तभी इतनी ऊपर से स्काई डाइविंग हो पाएगी, ठीक है। जैसे अभी हम लोग ने देखा था एडमिनिस्ट्रेशन में कौन जा सकता है जिसमें कोई शक ना हो, तो शक से मतलब क्या था, शकुंतला भाया जो थी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्फ्रेंस ऑफ यूएस को में अपॉइंट की गई हैं यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन द्वारा। वैसे ही यहाँ पे क्या है, स्काई डाइविंग तब होगी जब कोई शीतल होगा, शांत होगा, ठीक है। तो स्काई डाइविंग कौन करेगा, जो शीतल होगा। तो शीतल कौन है, शीतल महाजन है जो स्काई डाइवर है, जिन्होंने ये कारनामा रचा है, 21,500 की फीट से जंप लगाई है या जो स्काई डाइविंग की है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और ये कहाँ पे लैंड की थी, काला पत्थर लैंड पीक में, ठीक है, काला पत्थर पीक पे ये इन्होंने लैंड किया था, ठीक है, जो कि 17,444 फीट पे है, ठीक है। तो ये इतना आपको याद नहीं रखना, बस आपको इतना याद रखना है किसने जंप किया था, तो शीतल महाजन ने, ठीक है। जो शीतल है वही इतना हाई जंप, सॉरी इतना स्काई डाइविंग कर पाएगा, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको करंट अफेयर की ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, who of the following is re-elected as Spanish prime minister. तो स्पेन का प्राइम मिनिस्टर किसको री इलेक्ट किया गया है आपको ये बताना है, ठीक है। Who of the following is re-elected as Spanish prime minister. आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है Jose Luis Rodriguez, second option है Jose Maria Aznar, third option है मारियाना रजॉय और फोर्थ ऑप्शन है पेड्रो सांचेज, ठीक है। इन चारों में से कौन री इलेक्ट हुए हैं एज स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर। तो साथियों इसमें सही आंसर है पेड्रो सांचेज, ठीक है। पेड्रो सांचेज जो है उनको री इलेक्ट किया गया है कहाँ पे? स्पेन में, ठीक है। स्पेन में उनको री इलेक्ट किया गया है, ठीक है, उनका सेकेंड टर्म है ये, ठीक है। तो याद कैसे रखेंगे? पेन याद रखेगा, पेन स्पेन में हुआ है तो ये पेन कहाँ होगा? पेन सांचे में होगा, ठीक है। सांचा जानते हैं ना, कोई सांचा खांचा, ठीक है, सांचा एक मतलब इक्विपमेंट किसी चीज़ का, उसको सांचा कहते हैं, ठीक है। सांचे में पेन होगा, बस आप इतना याद रखिएगा, सांचे में पेन होगा, ठीक है। पेन से याद रखेंगे स्पेनिश, स्पेनिश पेन यहाँ पे है ना, पेन स्पेनिश, ठीक है। स्पेन लिखेंगे तो पेन होगा, ठीक है। स्पेन से याद रखिएगा पेन, ठीक है। स्पेन से क्या याद रखेंगे? पेन, ठीक है। तो पेन कहाँ होगा? सांचे में होगा, ठीक है। सांचे मतलब सांचेज में होगा, ठीक है। तो पेड्रो सांचेज जो है साहब, ये इलेक्ट हुए हैं एज स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर, ठीक है साथियों। पेन कहाँ होगा साथियों? सांचे में होगा, ठीक है। पेन कहाँ होगा? फिर से यहाँ लिख देते हैं आपकी सहूलियत के लिए। पेन कहाँ होगा? तो पेन सांचे में होगा, ठीक है, ठीक है, पेन सांचे में होगा, ठीक है। पेन से क्या याद रखेंगे? स्पेन, और सांचे से क्या याद रखेंगे? सांचेज, जो कि इलेक्ट हुए हैं as prime minister of Spain, ठीक है साथियों। आशा करते हैं करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन या कौन सा ऑर्गेनाइजेशन रिलीज करता है वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स, ठीक है। Which of the following releases world wide governance indicators, ठीक है। इनमें से कौन रिलीज करता है वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स, आपने ये बताना है। आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है वर्ल्ड बैंक, सेकेंड ऑप्शन है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, थर्ड ऑप्शन है द इकोनॉमिस्ट और फोर्थ ऑप्शन है साथियों यूएनडीपी, ठीक है। इनमें से कौन रिलीज करता है वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स, ठीक है। तो नाम में ही छुपा हुआ है, इसको रिलीज करता है वर्ल्ड बैंक, ठीक है। देखिए वर्ल्ड यहाँ पे है और यहाँ पे भी वर्ल्ड है, तो वर्ल्ड बैंक। ऐसे आप छोटी सी ट्रिक लगा लेंगे, आप बिल्कुल वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे एग्जाम में, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक इसका सही आंसर है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक ने अभी हाल ही में रिलीज की है क्या? वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स, ठीक है। इसमें छः डायमेंशन होते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। Voice and accountability, political stability and absence of violence, government effectiveness, regulatory quality, rule of law, control of corruption, ठीक है। ये तीन छह डायमेंशन है जिसमें जो गवर्नेंस है, वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस है, किसी एक देश की गवर्नेंस को इन्हीं छह चीज़ों पे मापा जाता है, इन्हीं छह डायमेंशंस पे मेजर किया जाता है, ठीक है। तो और जो वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर है वो 1999 में डेवलप हुआ था, ठीक है। 1999 में डेवलप हुआ था by two World Bank researchers Daniel Kaufman and Erhard Gray. आपको इतना नहीं याद रखना है, आप बस इतना याद रखिएगा कि ये जो गवर्नेंस इंडिकेटर्स हैं ये 1999 में रिलीज हुए थे या इनको ड्राफ्ट किया गया था, ठीक है। और छः जो डायमेंशन है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो साथियों यहाँ पे हमने देखा कि वर्ल्ड वाइड गवर्नेंस इंडिकेटर्स कौन रिलीज करता है, तो वर्ल्ड बैंक रिलीज करता है, ठीक है। कब आया था? 1999 में आया था। छह डायमेंशंस क्या क्या हैं? तो छह डायमेंशंस हैं, voice and accountability, voice and accountability, political stability and absence of violence, government effectiveness, regulatory quality, rule of law और कंट्रोल ऑफ करप्शन। तो याद कैसे रखेंगे? पॉलिटिकल ग्रेस याद रखिएगा, ठीक है। पॉलिटिकल पी ओ एल, ठीक है, जी पॉलिटिकल ग्रेस होना चाहिए गवर्नेंस में, ठीक है। पॉलिटिकल ग्रेस होना चाहिए कहाँ पे? गवर्नेंस में, ठीक है। पॉलिटिकल ग्रेस, ठीक है। पॉलिटिकल ग्रेस से क्या याद रखेंगे? पॉलिटिकल ग्रेस, ठीक है। ये ट्रिक है आपके लिए डायमेंशंस के लिए, ठीक है। ये छह डायमेंशन है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकते हैं क्योंकि आपसे पूछ लेगा कि कौन सा डायमेंशन नहीं है या कौन सा डायमेंशन है, तो आपको पूरा अच्छे से रटा होना चाहिए, एकदम फिंगर टिप्स से होना चाहिए, ठीक है। फिंगर टिप्स से कैसे होगा? जब हम लोग थोड़ी सी ट्रिक का इस्तेमाल करके इसको एकदम पक्का कर लेंगे, ठीक है। तो पॉलिटिकल से याद आप याद रखिएगा, पॉलिटिकल ग्रेस है ना पूरा, ये पोल से मतलब पॉलिटिकल है, तो याद रखिएगा political stability and absence of violence, ठीक है। यहाँ पर हम थोड़ा सा दूसरा कलर यूज कर लेते हैं, ठीक है। ये हो गया political stability and absence of violence, ठीक है। जी से क्या हो गया साथियों? जी से हो गया गवर्नमेंट इफेक्टिवनेस, ठीक है। जी से हो गया गवर्नमेंट इफेक्टिवनेस। आर से क्या हो गया? रेगुलेटरी क्वालिटी हो गया, ठीक है। आर से क्या हो गया? रेगुलेटरी क्वालिटी हो गया, ठीक है। आर से क्या हो गया साथियों? रेगुलेटरी क्वालिटी हो गया। ए से क्या हो गया? ए से अकाउंटेबिलिटी हो गया। ए से क्या हो गया? अकाउंटेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी हो गया। और सी से क्या हो गया? कंट्रोल ऑफ करप्शन हो गया, ठीक है, कंट्रोल ऑफ करप्शन हो गया। और ई से क्या हो गया? ई से हो गया रूल ऑफ लॉ, ठीक है। ई से हो गया ई रूल ऑफ लॉ, ठीक है, ऐसे ई रूल ऑफ लॉ, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक रूल ऑफ लॉ याद रखिएगा, ठीक है, ई रूल ऑफ लॉ, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक रूल ऑफ लॉ, ठीक है। ऐसे ऐसे छह डायमेंशन ऐसे हम लोग याद रख लेंगे। पॉलिटिकल ग्रेस, ठीक है, पॉलिटिकल से क्या है? Political stability and absence of violence. G से क्या है? गवर्नमेंट इफेक्टिवनेस। आर से क्या है? आर से है रेगुलेटरी क्वालिटी। ए से क्या है? ए से है accountability and violence, accountability and voice, ये अकाउंटेबिलिटी एंड वॉइस। सी से क्या है? कंट्रोल ऑफ करप्शन। और ई से क्या है? इलेक्ट्रॉनिक रूल ऑफ लॉ, ठीक है साथियों। ये छह डायमेंशन आशा करते हैं आपको आराम से समझ में आ गए होंगे, याद हो गए होंगे। पॉलिटिकल ग्रेस कहाँ पे होना चाहिए? गवर्नेंस में जो है पॉलिटिकल ग्रेस होना चाहिए, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये सारी करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आ गई होगी। और ध्यान दीजिएगा ये कब आया है, तो ये 1999 में आया था, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, किस कंट्री ने डिक्लेयर कर दिया है स्टेट ऑफ इमरजेंसी 800 अर्थक्वेक की वजह से, ठीक है। एक सीरीज ऑफ अर्थक्वेक आई थी वहाँ पे, कम से कम 800 अर्थक्वेक आए थे, जिसके चलते इमरजेंसी घोषित हो गई है वहाँ पे। ये जो क्वेश्चन है अभी हम लोग ने हाल ही में डील भी किया था, तो आशा करते हैं आपको ये याद होगा, ठीक है साथियों। पहला ऑप्शन है आपके लिए स्पेन, सेकेंड ऑप्शन है आइसलैंड, थर्ड ऑप्शन है जापान और फोर्थ ऑप्शन है फिलीपींस, ठीक है। स्पेन से क्या याद रखना है आपको? स्पेन से आपको क्या याद रखना था? पेन कहाँ होता है? तो पेन सांचे में होता है, ठीक है, S A N C H E, ठीक है, सांचे में होता है, ठीक है। सांचे में से क्या था? तो सांचेज, जो स्पेन के प्राइम मिनिस्टर बने हैं वो कौन बने हैं? पेड्रो सांचेज, ठीक है। चलिए हम लोग ने जो पढ़ा था वो भी रिवाइज कर लिया। और इसका क्वेश्चन का सही आंसर है साथियों आइसलैंड, ठीक है। अभी हम लोग ने थोड़े दिन पहले देखा था कि वॉल्केनिक इरप्शन होगा तो कैसे बुझाएंगे, तो आइस से बुझाएंगे। तो आइसलैंड में क्या डिक्लेयर कर दी गई थी? इमरजेंसी, इसी की वजह से, क्योंकि वहाँ अर्थक्वेक्स हैं और अर्थक्वेक्स आ रहे हैं और बहुत ही जो है वायलेंट वॉल्केनिक इरप्शंस हो रहे हैं, इसके चलते जो है आइसलैंड में क्या किया गया है? स्टेट ऑफ इमरजेंसी घोषित कर दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा स्टेट ऑफ इमरजेंसी कहाँ पे है? जहाँ पे अर्थक्वेक और वॉल्केनिक इरप्शंस हो रहे हैं, ठीक है, सेस्मिक इवेंट्स हो रहे हैं, ठीक है। और ये कहाँ पे हो रहे हैं साथियों, तो ध्यान दीजिएगा ये आइसलैंड में हो रहे हैं, ठीक है, याद रहेगा आपको, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। साथियों यहाँ पे एक प्रेडिक्शन है एस एंड पी ग्लोबल की, आप जानते होंगे एस एंड पी ग्लोबल एक इन्वेस्टमेंट बैंकिंग कंपनी है, ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंकिंग कंपनी है। तो उन्होंने प्रेडिक्ट किया है इंडिया की ग्रोथ सिक्स से सेवन पॉइंट वन परसेंट तक, किसमें, 24 टू 26 के बीच में, ठीक है। एस एंड पी ग्लोबल ने कितना प्रेडिक्ट किया है, तो सिक्स से सेवन पॉइंट वन परसेंट, मतलब सिक्स परसेंट से सेवन पॉइंट वन परसेंट तक की ग्रोथ देखी जाएगी इंडियन इकोनॉमी में 24 से, मतलब अगले साल से 2026 तक, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, हो सकता है क्वेश्चन बन जाए, बहुत ही नॉमिनल सा क्वेश्चन हो सकता है और आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाए। तो इस पूरी रेंज दी हुई है तो आपको रेंज याद करनी है, छः से साढ़े सात दशमलव एक की रेंज है, ठीक है। सिक्स परसेंट से सेवन पॉइंट वन परसेंट तक की रेंज है जिसमें इंडियन इकोनॉमी को ग्रो करने की बात कही जा रही है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, अभी हाल ही में कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड ने लॉन्च किया था हेलो नारियल, ठीक है। हेलो नारियल करके एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड द्वारा। तो आपको बताना है कि कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, ठीक है। कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है आपको ये बताना है। और आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है मैंगलोर, सेकेंड ऑप्शन है चेन्नई, थर्ड ऑप्शन है कोची और फोर्थ ऑप्शन है साथियों वायनाड, ठीक है। तो ये कहाँ पे है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का, आपको ये बताना है, ठीक है। आपने ऑप्शन देख लिए मैंगलोर, चेन्नई, कोची और वायनाड, ठीक है साथियों। तो इसका सही आंसर है कोची, ठीक है। कोची जो है हेडक्वार्टर्स है किसका, कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का। बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा। देखिए सी ओ यहाँ पे कोकोनट का है और के ओ यहाँ पे ये है कोची का, तो याद रखिएगा कोची, ठीक है। तो कोकोनट ऐसे लिख लीजिएगा ना, के ओ के ओ एन यू एट, ठीक है। कोकोनट आप ऐसे लिख लीजिएगा। तो कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का कहाँ है, कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो के ओ से याद रखिएगा कोची, ठीक है। बहुत ही आसान सी ट्रिक है और वैसे भी आपको ऐसे ही याद हो जाएगी क्योंकि कोकोनट जनरली कहाँ होते हैं, तो सदर्न इंडिया में होते हैं, ठीक है। सदर्न इंडिया में होते हैं, नॉर्थ इंडिया में तो होते नहीं है कोकोनट, ठीक है। कोकोनट सदर्न इंडिया में होते हैं तो कोची केरला में आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, ठीक है। वैसे तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, कोकोनट ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, कोकोनट, ठीक है, कोको, तो कोची इनका हेडक्वार्टर्स है। और इन्होंने ये कॉल सेंटर फैसिलिटी निकाली है हेलो नारियल की, जो कि हेल्प करेगी जो फार्मर्स होते हैं, जो कोकोनट उगाते हैं, उनको प्लांट मैनेज करने में और हार्वेस्ट करने में, ठीक है। इनको मैनेज और हार्वेस्ट करने के लिए, इनकी हेल्प करने के लिए हेलो नारियल जो है फैसिलिटी निकाली गई है, ठीक है। Hello Nariyal friends of coconut trees, ठीक है। किसने निकाली है, कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड ने निकाली है। कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो कोको से हम लोग याद रखेंगे के ओ के ओ, तो के ओ से के ओ सी एच I Kochi, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और ये 1981 में फॉर्म हुई थी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसका है इनका, ministry of agriculture and farmer welfare का, ठीक है, एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर का है, कंफ्यूज मत होइएगा, ministry of commerce and industries है, ठीक है। कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड किसके अंदर आता है, किसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है इनके ऊपर, तो ministry of agriculture and farmer welfare की जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड में, ठीक है साथियों। और ये कब आया था, 1981 में आया था, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। यहाँ पे देखिए प्लांट मैनेजमेंट की बात हो रही है ना, प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट की, तो अभी हम लोगों ने प्लांट हेल्थ से क्या देखा था, प्लांट की हेल्थ कब अच्छी रहेगी साथियों, जब हाइड्रेटेड रहेंगे। हाइड्रेटेड से क्या था, प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट का जो, आ, हो, जो इवेंट होने वाला है वो कहाँ होने वाला है, तो वो हैदराबाद में होने वाला है, ठीक है साथियों। तो हम लोग ने क्या किया, हम लोग ने पुराना भी देख लिया और जो करंट टॉपिक था वो भी देख लिया, ठीक है। ऐसे हम लोग ने होलिस्टिक प्रिपरेशन अपनी कर ली, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर और आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी कोकोनट वाली, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, which of the following countries launched Avangard, ठीक है। एवनगार्ड एक मिसाइल है, तो ये आपको बताना है किस कंट्री ने लॉन्च की है एवनगार्ड, ठीक है। आपके ऑप्शन है साथियों ऑस्ट्रेलिया, सेकंड ऑप्शन है यूएस, थर्ड ऑप्शन है इसराइल और फोर्थ ऑप्शन है साथियों रशिया, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि एवनगार्ड जो मिसाइल है वो किस कंट्री की है। तो साथियों इसका सही आंसर है ये रशिया की है, ठीक है। रशिया ने nuclear capable hypersonic boost glide vehicle develop की है, किस, जिसका नाम है एवनगार्ड, ठीक है, एवनगार्ड, ठीक है। ध्यान दीजिएगा कहाँ की है ये एवनगार्ड, तो रशिया की है, ठीक है साथियों। एक दो बार में आपको आराम से याद हो जाएगा क्योंकि नाम थोड़ा टिपिकल सा है, मतलब रशियन टाइप का है एवनगार्ड, तो आपको याद हो जाएगा कि ये एवनगार्ड कहाँ की है, तो ये रशिया की है, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, व्हाट इज सिप्रस कॉन्फिडेंशियल, ठीक है। सिप्रस कॉन्फिडेंशियल किससे रिलेटेड है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है, अ, लश्कर तैयबा टेरर लीड्स, मतलब टेररिज्म से रिलेटेड। सेकंड ऑप्शन है ह्यूमन ट्रैफिकिंग से रिलेटेड। थर्ड ऑप्शन है टैक्स अवॉइडेंस से रिलेटेड और फोर्थ ऑप्शन है secret death of political leader से रिलेटेड। इन चार में से कौन सा आंसर सही है सिप्रस कॉन्फिडेंशियल के लिए, ठीक है। तो सिप्रस कॉन्फिडेंशियल किससे एसोसिएटेड है आपको ये बताना है। अगर आपको ये पता होगा सिप्रस में जनरली क्या होता है तो आप बहुत ही आसानी से पता लगा पाएंगे कि इसका आंसर है टैक्स अवॉइडेंस, ठीक है। सिप्रस जो है एक टैक्स हेवन कंट्री है जहाँ पे लोग अपना टैक्स जमा, जो मतलब अनअकाउंटेड वेल्थ होती है वहाँ पे जाके जमा कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो इन्वेस्टिगेशन है इसका नाम है सिप्रस कॉन्फिडेंशियल, जहाँ पे क्या होगा टैक्स अवॉइडेंस और वेल्थ कंसीलमेंट की बात होगी, ठीक है। टैक्स अवॉइडेंस और वेल्थ कंसीलमेंट की बात होगी किसमें, सिप्रस कॉन्फिडेंशियल में, ठीक है साथियों। सिप्रस कॉन्फिडेंशियल में क्या होगा, टैक्स अवॉइडेंस की बात होगी, ठीक है। किसकी बात होगी, टैक्स अवॉइडेंस और वेल्थ कंसीलमेंट की, ठीक है। तो क्योंकि सिप्रस, अ, क्या है, एक मतलब आइलैंड कंट्री है जहाँ पे जो अनअकाउंटेड या मतलब अनटैक्स्ड वेल्थ होती है, जो एक तरीके से क्या कहते हैं, जैसे मान लीजिए किसी को एक हज़ार रुपये टैक्स देना है तो उसने बस आठ ही सौ रुपये टैक्स दिया और दो सौ रुपये बचा लिया, तो ये क्या करेंगे, ये वहाँ जाके सिप्रस में जमा कर देंगे। इसी को कहते हैं टैक्स अवॉइडेंस या वेल्थ कंसीलमेंट। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। सिप्रस की कैपिटल आप हमको बताइएगा, ठीक है। सिप्रस की कैपिटल अच्छा है निकोसिया, ठीक है, सिप्रस की कैपिटल है निकोसिया, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, कोई अगर नया कंट्री आया करे तो आप उसमें दो चीज़ ज़रूर देखने की कोशिश किया करिए, एक तो कैपिटल और एक तो करेंसी, ठीक है। कैपिटल से तो काफ़ी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कई बार, ठीक है। तो सिप्रस कहाँ है, ये मेडिटेरेनियन में, मेडिटेरेनियन सी में एक आइलैंड है, ठीक है। मेडिटेरेनियन से साथियों याद आया, हम लोग ने कल क्या देखा था, हम लोग ने एक कैनाल देखा था, बेन ग्यूरियन कैनाल ना, बेन ग्यूरियन कैनाल देखा था, जो कि मेडिटेरेनियन को किससे लिंक करेगा साथियों, तो मेडिटेरेनियन को गल्फ ऑफ अकाबा से लिंक करेगा, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ पिछले कल वाली वीडियो जाके देख लीजिए, वहाँ पे हमने मैप के थ्रू बताया है कि मेडिटेरेनियन सी और गल्फ ऑफ अकाबा को लिंक करना है, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। तो यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी ना आपको, सिप्रस कॉन्फिडेंशियल किससे रिलेटेड है, तो टैक्स अवॉइडेंस और वेल्थ कंसीलमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, Nayi Chetna is related with which of the following, ठीक है। Nayi Chetna 2.0 is related with which of the following. आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है इलेक्टोरल कैंपेन, सेकेंड ऑप्शन है financial inclusion campaign, third option है लिटरेसी कैंपेन और फोर्थ ऑप्शन है जेंडर कैंपेन। तो आपको ये बताना है कि नई चेतना जो है वो किस कैंपेन से जुड़ी हुई है, आपको ये बताना है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन देख लिए आपने, और इसका सही आंसर इलेक्टोरल कैंपेन नहीं है, जेंडर कैंपेन है, ठीक है। जेंडर कैंपेन इसका सही आंसर है। और इसको चला कौन रहा है, ministry of women and child development नहीं चला रही है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट चलाएगी, ठीक है। तो नई चेतना जो है एक जेंडर कैंपेन है, जिसमें क्या होगा, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन को इरेडिकेट करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। और ये कैंपेन कौन लॉन्च करेगा, ये campaign ministry of rural development launch करेगा, ठीक है। ध्यान देना है, दो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि इसको कौन लॉन्च कर रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, और किसके लिए, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के लिए, ठीक है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के लिए, ठीक है, नई चेतना, ठीक है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के लिए, ठीक है। तो याद रखेंगे चेतना जनरली किसका नाम होता है, फीमेल का नाम होता है, ठीक है। तो इनके, इनके कैंपेन के लिए, इनको मतलब वायलेंस इनके ऊपर इरेडिकेट करने के लिए, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन को इरेडिकेट करने के लिए ये नई चेतना 2.0 का कैंपेन चलाया जा रहा है, ठीक है। ऐसे याद रखेंगे, जो नई चेतना है, चेतना क्या है, eradicate violence, eradication of violence against women, ठीक है। तो इसके लिए नई चेतना चलाई जा रही है, और कौन चला रहा है साथियों, तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इसको चलाएगी with support of nine other ministries, ठीक है, with support of nine other ministries, ठीक है। और ये किसका पार्ट होगी, तो ये Deendayal Upadhyay Antyodaya Yojana national rural livelihood mission का पार्ट होगी, ठीक है, एनआरएलएम का पार्ट होगी, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना डे एनआरएलएम, ठीक है। ठीक है साथियों, यहाँ पे शब्द हम लोग ने देख लिया। नई चेतना किससे रिलेटेड है, तो जेंडर वायलेंस से रिलेटेड है, जेंडर कैंपेन अगेंस्ट gender violence. कौन चला रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। किसके अंतर्गत? DAY, Deendayal Upadhyay Antyodaya Yojana, NRLM, national rural livelihood mission. ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी सारी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, आपको बताना है कि आरबीआई ने किसके ऊपर 90 लाख रुपए की पेनाल्टी लगाई है। ठीक है, आपका क्वेश्चन है which of the following which of the following bank got penalised by RBI with monetary penalty of 90.92 lakh. ठीक है, 90 लाख का जुर्माना किसको भरना है, किस बैंक को भरना है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है Axis bank limited, second option है Yes bank limited, third option है HDFC bank limited और फोर्थ ऑप्शन है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड। तो इन चारों में से कौन सा वो बैंक है जिसके ऊपर 90 लाख रुपीस का जुर्माना लगाया गया है, पेनाल्टी लगाई गई है आरबीआई द्वारा। आपके ऑप्शंस ये हैं। ठीक है, और साथियों यहाँ पे इसका सही आंसर है एक्सिस बैंक। ठीक है, एक्सिस बैंक ने क्या किया है, पेनाल्टी लगा दी है 90.92 लाख रुपीस की, citing non compliance with several key directive issued by Apex bank. ठीक है, तो यहाँ पे ये पूरा पढ़ लीजिएगा, केवाईसी नॉर्म्स इन्होंने वायलेट किए थे तो जिसकी वजह से इनके ऊपर ये जुर्माना लगा है। ठीक है साथियों, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, वो कौन सा पहला इंडियन बॉलर बना है जिन्होंने सात विकेट्स लिए हैं, सेवन विकेट्स लिए हैं वनडे इंटरनेशनल में। ठीक है, कईयों को तो पता ही होगा, पर जिनको नहीं पता है उनको अब पता चल जाएगा। तो क्वेश्चन है साथियों, who of the following became the first Indian bowler to pick seven wickets in one day international. तो साथियों आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है Jasprit Bumrah, third second option है भुवनेश्वर कुमार, थर्ड ऑप्शन है मोहम्मद सिराज और फोर्थ ऑप्शन है मोहम्मद शमी। तो इन चारों में से किसने सात विकेट्स हासिल किए हैं वनडे इंटरनेशनल में, जो कि पहली बार ये कारनामा किया गया है किसी इंडियन बॉलर द्वारा। तो साथियों इसका सही आंसर है मोहम्मद शमी। ठीक है, मोहम्मद शमी साहब ने सात विकेट लिए थे न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल्स में, जिसकी वजह से इंडिया फाइनल्स में पहुंच गया। ठीक है, तो मोहम्मद शमी जो थे, मोहम्मद शमी जो हैं, इन्होंने सात विकेट्स लिए हैं। ठीक है, इससे पहले कितना विकेट्स लिया गया था, तो इससे पहले स्टुअर्ट बिन्नी ने छः विकेट्स लिए थे। ठीक है, स्टुअर्ट बिन्नी ने क्या किया था, छः विकेट्स लिए थे। ठीक है, तो इनके रिकॉर्ड को वो सरपास कर गए हैं मोहम्मद शमी साहब। ठीक है, मोहम्मद शमी साहब किसके रिकॉर्ड को सरपास किए हैं, तो स्टुअर्ट बिन्नी साहब को के रिकॉर्ड को सरपास किए जिन्होंने छः विकेट लिए थे, और यहाँ पे मोहम्मद शमी साहब ने सात विकेट लिए हैं। किसके लिए अगेंस्ट लिए थे, तो न्यूजीलैंड के अगेंस्ट लिए थे। ठीक है, हम लोगों ने कल देखा था न्यूजीलैंड के अगेंस्ट ही रोहित शर्मा ने पचास छक्कों का फिफ्टी सिक्सेस हिट करने का वर्ल्ड कप में रिकॉर्ड बनाया था। ठीक है, इन्होंने किसको सरपास किया था, इन्होंने क्रिस गेल को सरपास किया था, जिन्होंने वर्ल्ड कप में फोर्टी नाइन सिक्सेस मारे थे। ठीक है साथियों, ये सारी बातें कल के जो आ, कल का वीडियो था, कल का डेली करंट अफेयर्स एनालिसिस था, उसमें सारी बातें की गई थी। आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देख लीजिएगा। ठीक है साथियों, तो यहाँ पे मोहम्मद शमी ने क्या किया है, सात विकेट लिए हैं। इससे पहले कौन लिया था, इससे पहले स्टुअर्ट बिन्नी ने छः विकेट हासिल किए थे। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
ये साथियों आज का लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे हमारा जो सेशन है समाप्त होगा। तो साथियों क्वेश्चन है आपके लिए, किसको water, deep water green field port बनाने के लिए अवार्ड मिला है केनी कर्नाटका में, ठीक है। किस इंस्टीट्यूशन या किस ऑर्गेनाइजेशन को ये अवार्ड मिला है या एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है जिसमें वो deep water green field port setup करेंगे केनी कर्नाटका में। आपके ऑप्शन है साथियों, पहला ऑप्शन है अदानी इंफ्रास्ट्रक्चर, सेकेंड ऑप्शन है J S W infrastructure, third option है ए बी आदित्य बिरला इंफ्रास्ट्रक्चर और फोर्थ ऑप्शन है एल एन टी इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। इन चारों में से किसको कॉन्ट्रैक्ट मिला है deep water green field port set करने का कर्नाटका में, केनी कर्नाटका में? तो साथियों इसका सही आंसर है जे एस डब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। जे एस डब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर को चार हज़ार करोड़ रुपए का ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है, जिसके चलते वो लोग deep water green field port बनाएंगे कहाँ पे, केनी कर्नाटका में, ठीक है। कैसे याद रखेंगे, के से कर्नाटक, के से केनी, के के बाद क्या आता है जे, तो जे एस डब्ल्यू, ठीक है। छोटी सी ट्रिक है और अगर एग्जाम में पूछता है तो आपको बेधड़क एकदम कॉन्फिडेंट होकर चीज़ें सॉल्व करनी है और अपना सिलेक्शन लेना है, ठीक है। तो याद रखिएगा के के बाद क्या आता है, जे आता है, तो जे एस डब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या मिला है, कॉन्ट्रैक्ट मिला है deep water green field port set करने का केनी कर्नाटका में, ठीक है। चार हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आ गई होगी। यहाँ पे हमारा ये सेशन समाप्त होता है। हम लोग कल फिर मिलेंगे 19 नवंबर के Daily Current Affairs के साथ। तब तक के लिए साथियों जय हिंद, जय भारत।